आ रही है महाराष्ट से वहां का रुख करेंगे और खबर यह आ रही कि महाराष्ट की शिंदे सरकार की कैबिनिट की बैठक चल रही है और इस बैठक में पेट्रोल डीजल पर वैट घटाने का फैसला हो सकता है जी हाँ एक बड़ी खबर और इस बड़ी खबर पर लेकर हमारे साथ जुड़ गए है हमारे सायोगी श्वेता वर्मा श्वेता बताईए क्या जानकारी है आपके पास क्या फैसला हो सकता है जी बिल्कुल देखिए सियासी उतरत पुदर के बाद अब महाराष्टा में क्याबिनेट मीटिंग के दौर शुरू हो गया है इस वक्त हम मंत्राले के मौजूद हैं और कुछ समय पहले ही क्याबिनेट मीटिंग की बात करें तो देखिए खासा महत्वपूर्ण है ये मीटिंग जहां पे अब हम देख रहे है कि किस तरीके से सेटिलमेंट हो रही है और कुछ जो महत्वपूर्ण नतीजे है वो उसका फैसला लिया आजाएगा सबसे पहले तो महराश्रा में जिस तरीके का बारिश के कारण संकट बना हुआ है फ्लड लैक सिच्वेशन है उसके बाद वैट पर डिसकेशन होगा जैसे आपने बताया पेट्रोल डीजल की कीमतों पर वैट किस तरीके से घटाना है इस पर एक महत्वपूर्ण चर्चा ह होगी और इसके साथ ही यह देखना होगा कि आखिर में जो मिनिट्स ओफ मीटिंग है उसमें क्या कुछ डिसकेशन के महत्वपूर्ण पॉइंस निकल कर सामने आ रहे हैं लेकिन इसके बीच में बता दें आपको देवेंद्र पड़नवेस के साथ आज सीम एकनाठ शिंदे कि जो यह क्याबिनेट मीटिंग है इसमें कई जगहों पर यह देखा जा रहा है कि अब भी फिलहाल जो सिचुएशन चल रही है उससे कैसे निप्टा और बारिश को मद्य नजर रखते हुए सबसे पहले यह एमर्जेंसी अलर्ट पे SDRF टीम से लेकर हर कोई वो टीम को इ से थे NDRF टीम ने निकाला है इसके साथ ही जो महत्वपूर्ण बाकी के जो पॉइंट्स हैं जो डिसकेशन्स हैं वो रखी जाएंगी अभी कुछ देर में ही यहां पर मीटिंग शुरू होगा तकरीबन यह मीटिंग एक बज़े तक चलेगा जिसके बाद CM1 चिंदे के कई और प्लान्स हैं जिसमें प्रसिदेंशल इलेक्शन के मीट के दौरान भी वह बाकी लोगों से मिलेंगे इसमें यह देखना होगा कि क्या कुछ मिनेट्स ऑफ मीटिंग में निकलकर सामने आते हैं जी धनिवाज श्वेता ये पूरी डीटेल्स हमारे दर्शकों के सामने रखने के लिए तो एक एहम मीटिंग महराश्च्र काबिनेट की जहां पर वैक्ट में कटोती होने की उमीद लगाई जा रही है इस पे जो भी अपडेट आता है उसके लिए हम आपके पर साथ जरूर से जुड़ेंगे कि क्या कुछ इस मीटिंग से सामने निकल लिए